हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्पार्कल एजुकेशन। पिछली क्लास में हमने 220 तक क्वेश्चन कर लिए थे, इस क्लास में हम अगले क्वेश्चन करने वाले हैं। ओके, 221वां क्वेश्चन है, राजा पोरस और सिकंदर महान ने कौन सा युद्ध लड़ा था? उस युद्ध का नाम है हाइडेस्पीज का युद्ध। ओके, किस नदी पर लड़ा था? उस नदी का नाम है झेलम नदी। झेलम नदी किस राज्य में पड़ती है? पंजाब राज्य के अंदर पड़ती है। कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जामिनर। ओके, अगला क्वेश्चन है, कनिष्क किस वंश का शासक था? तो किस वंश का था? कुषाण वंश का शासक था। ओके, कुषाण वंश की जो राजधानी है उसकी राजधानी का नाम है पेशावर। पेशावर। ओके, अगला क्वेश्चन है इसमें, भारत के किस राज्य में बौद्ध गुफा मंदिर बराबर गुफाएँ स्थित हैं? पश्चिम बंगाल, सिक्किम, उत्तर प्रदेश, बिहार। तो किसमें पड़ती हैं? बिहार के अंदर। किस जिले में पड़ती हैं? अगर आपसे जिला पूछा, जिला पूछे तो कौन सा हो जाएगा? जहानाबाद। ठीक है, कहाँ पड़ता है? बिहार के अंदर पड़ता है। इस पॉइंट को भी आप याद रखेंगे। ओके, अगला क्वेश्चन है, पुलकेशिन द्वितीय किस वंश का शासक था? तो किस वंश का शासक था? चेरा, चोल, चालुक्य, पल्लव। तो किस वंश का शासक था? चालुक्य वंश का शासक था। ओके, अगला है, गुलबर्ग किला किस भारत के किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, असम, उत्तर प्रदेश। तो किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। किस जिले के अंदर पड़ता है? जिले का नाम लिखिए आप लोग। जिला, जिला भी पूछ सकता है। ठीक है, कलबुर्गी, कलबुर्गी जिले में पड़ता है। इसका जो निर्माण हुआ था, निर्माण किया था, किस शासक ने किया था? बहमनी, बहमनी शासक ने किया था। ठीक है, जो बहमनी राजवंश है आपका, इसी शासक ने इसका निर्माण किया था। ओके, अगला है, रानी रुद्रमा देवी भारत के किस वंश की थी? तो किस वंश की थी? काकतीय वंश की। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा आपका। ओके, अगला क्वेश्चन है, भारत, प्राचीन भारत का एक महत्वपूर्ण बंदरगाह शहर था, कौन सा था? उसका नाम है ताम्रलिप्त। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। यहां से एक और क्वेश्चन बनता है, किस राज्य में पड़ता है? तो बंगाल राज्य के अंदर पड़ता है।
ठीक है, किस तट पर पड़ता है? बंगाल की खाड़ी के तट पर पड़ता है। ओके, बंगाल की खाड़ी तट पर पड़ता है। ओके, इसको भी आपको याद रखना है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जामिनर। ठीक है, सारे के सारे इंपोर्टेंट फैक्ट है, मैं बताते जा रहा हूं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन एक मछली पकड़ने का उपनिवेश था जिसका प्रयोग प्राचीन भारत में रोमनों और ग्रीक रोमनों के साथ व्यापार करने के लिए एक बंदरगाह के रूप में प्रयोग किया जाता था? उसका नाम आपको बताना है। ठीक है, उसका नाम आपको बताना है। तो उसका नाम है अरिकामेडु। ये क्या है? एक कॉलोनी है। ठीक है, अरिकामेडु ये क्या है? एक कॉलोनी है। ठीक है, यहीं पर क्या होता था? मछली पकड़ने का काम होता था। ठीक है, और ये आप बंदरगाह के रूप में प्रयोग होती थी। ठीक है, अगला है, मेसोपोटामिया के लोग किससे बनी तख्तियों पर लिखते थे? तो किसकी? क्ले। ओके, क्ले से जो तख्तियां होती थी उन पर क्या करते थे? लिखते थे। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ये क्या है? अवसादी चट्टाने हैं, अवसादी चट्टाने हैं। ठीक है, चट्टाने। ओके, अगला क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में गोत्र प्रथा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन पहला, पुरुषों और महिलाओं में से एक ही गोत्र में शादी करने की अपेक्षा की जाती थी, बिल्कुल नहीं की जाती थी, एक ही गोत्र में कैसे हो जाएगा? ओके, अगला है, समान गोत्र के लोग उस व्यक्ति के वंशज माने जाते थे। ठीक है, जिसके नाम पर गोत्र का नाम रखा जाता था, ये बात बिल्कुल सही है। ओके, महिलाओं ने शादी के बाद अपने पिता के गोत्र को बरकरार रखा, ये बिल्कुल गलत बात है। प्रत्येक गोत्र का नाम एक प्रसिद्ध राजा के नाम पर रखा जाता था, ये भी बिल्कुल गलत बात है। इसमें से सही पूछा है तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा प्राचीन भारत के चिकित्सा के विषय में योगदान करता था? उसका नाम है चकर। क्या है? चरकर।
चरक, चरक, देखो इसको सही कर लो, ठीक है, भास नहीं है ये चरक है। ओके, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। पाणिनि की बात करूं, इसकी जो पुस्तक है वो कौन सी है? अष्टाध्यायी, ठीक है, ये पुस्तक है पाणिनि की। ओके, बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है ये पुस्तक। अगला है, निम्न में से कौन सा एक प्राचीन भारतीय गणितज्ञ भी है और खगोलविद भी है? उसका नाम है आपका बराह मिहिर। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगर मैं बाणभट्ट की बात करूं, बाणभट्ट की, इसकी किताब का नाम है आपका कादम्बरी। इसका भी नाम आप याद रख लो, ठीक है, कादम्बरी। बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है ये पुस्तक, ठीक है, कादम्बरी। ओके, अगला क्वेश्चन है इसमें, प्राचीन भारतीय पांडुलिपियों आमतौर पर ताड़ के पत्तों या हिमालयों में उगने वाले किस पेड़ की छाल पर लिखते थे? उस पेड़ का नाम क्या होगा? जो हिमालय में जो पेड़ उगता है उसका नाम है सनोवर वृक्ष। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसकी छाल पर क्या करते थे? लिखते थे पांडुलिपि। ओके, अगला है, पहली शताब्दी ईसा पूर्व में गंगा नदी के बाढ़ के पानी को प्रवाहित करने वाली जल संचयन प्रणाली किस स्थान पर थी? उस स्थान का नाम है क्या है? श्रृंगवेरापुर। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में निंगथोजा वंश का शासन था? उस राज्य का नाम है Manipur. Okay, option number A सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। एलिफेंटा की गुफाएं मुख्यतः निम्न में से किस देवता को समर्पित हैं? भगवान शिव को, भगवान कृष्ण को, भगवान राम को, भगवान गणेश को। तो एलिफेंटा की जो गुफाएं हैं इसमें जो मूर्ति है भगवान शिव की है, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। यहाँ से क्वेश्चन और क्या-क्या बनते हैं? जो एलिफेंटा की गुफाएं हैं वो किस वंश ने निर्माण कराया था? उस वंश का नाम है राष्ट्रकूट वंश। राष्ट्रकूट वंश ने इनका निर्माण कराया था। ओके, किसका? एलिफेंटा की गुफाओं का। ठीक है, इसमें कितनी गुफाएं होती हैं? थर्टी फोर गुफाएं होती हैं। थर्टी फोर, टोटल थर्टी फोर गुफाएं होती हैं। ओके, और इसी एलिफेंटा की गुफाओं को यूनेस्को ने क्या किया था? विश्व धरोहर स्थल में शामिल भी किया था। कब? उन्नीस सौ सतासी में। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लेता है। उन्नीस सौ सतासी में क्या होता है? विश्व धरोहर धरोहर स्थल भी घोषित किया था। किसने? यूनेस्को ने। ओके, इसको भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित मंदिरों में से कहाँ गोपुरम मिलेगा? गोपुरम कहाँ मिलेगा? ठीक है, जो गोर को गोपुरम मिलता है वो कहाँ मिलता है? शिव मंदिर में, चिदम्बरम में। ऑप्शन नंबर ए, जितने भी दक्षिण के मंदिर होते हैं उनमें गोपुरम मिलता है, ठीक है। गोपुरम का मतलब होता है एक टाइप की मीनार। ओके, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। जो हमारा स्वर्ण मंदिर है अमृतसर में है, आपको याद रखना है। दिलवाड़ा मंदिर है माउंट आबू में है, माउंट आबू के सिरोही जिले में स्थित है, राजस्थान में, ठीक है। यहाँ से भी क्वेश्चन बन जाता है। अगला क्वेश्चन है, मैसूर पैलेस, मैसूर पैलेस कहाँ का निवास स्थान है? तो कहाँ का है? बोड़े यारों का। ऑप्शन नंबर डी। ये क्या है? सबसे बड़े महलों में से एक महल माना जाता है, इसको भी आप लिख लो। सबसे बड़े महलों में से, सबसे बड़े महलों में से एक महल है, एक महल है। कौन सा महल है? वो मैसूर पैलेस होता है, ठीक है। दो सौ उनतालीसवां क्वेश्चन, पट्टचित्रकला, पट्टचित्रकला रूप हिंदू पौराणिक कथाओं में किस भगवान को समर्पित है? भगवान जगन्नाथ, भगवान गणेश, भगवान ब्रह्मा, भगवान शिव। तो किसको समर्पित है? भगवान जगन्नाथ को समर्पित है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, उड़ीसा का सूर्य मंदिर बारहवीं शताब्दी ईस्वी में निम्नलिखित में से किस सम्राट द्वारा बनाया गया था? उसका नाम था नरसिंह देव प्रथम। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बनते हैं, ठीक है। आपका जो उड़ीसा का सूर्य मंदिर है इसको क्या बोलते हैं? ब्लैक पैगोडा के नाम से भी जाना जाना जाता है। ब्लैक पैगोडा, पैगोडा के नाम से भी जाना जाता है इस मंदिर को। ओके, किस वंश ने बनवाया था? किस शासक ने बनवाया था? नरसिंह देव प्रथम ने बनवाया था। क्वेश्चन यहाँ से भी पूछ लेता है किस वंश ने बनवाया था, तो आपका आंसर हो जाएगा गंग वंश ने इसको बनवाया था।
गंग वंश ने। शासक की बात करें तो नरसिंह देव प्रथम ने बनवाया था, नरसिंह देव प्रथम ने। ओके, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन कृष्णदेव राय द्वारा लिखित राज्य शिल्प पर एक कृति है? उस कृति का नाम क्या है? उस कृति का नाम है अमुक्त मालयद। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ओके, यहां तक किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन बताएंगे आप लोग, निम्न में से किसने वैश्विक दर्शन का मूल पाठ लिया था, लिखा था? तो किसने लिखा था? इसका सही आंसर आप लोग कमेंट करके बताएंगे। किसने लिखा था? उसका नाम था कसाड़, कसाद। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मैनामती और गोपीचंद की कहानी निम्नलिखित में से किस साहित्य कृति का हिस्सा है? तो उसका नाम है नाथ साहित्य। नाथ साहित्य, ये भी बात आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, यशो विग्रह, महेचंद्र और चंद्रदेव किस वंश के पहले तीन शासक थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो किस वंश के शासक थे? उस वंश का नाम है गहड़वाल। ऑप्शन नंबर सी। ये वंश ऐसा है जहां पर तीन पहले शासक थे, यशो विग्रह, महेचंद्र और चंद्रदेव। ओके, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कुषाण वंश का शासक नहीं है? तो कौन नहीं है? आपका नहपान। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ओके, उस भारतीय राज्य की पहचान करें जिसे महाकाव्य काल में प्राग ज्योतिष के रूप में जाना जाता था। तो उसका नाम आप लोग बताएंगे, उसका नाम क्या है? उस भारतीय राज्य की पहचान करें जिसे महाकाव्य काल में प्राग ज्योतिष के नाम से जाना जाता था। इसका आंसर कमेंट करके आप लोग बताएंगे। 246 का आंसर, उसका नाम है असम। असम राज्य को क्या बोलते हैं? प्राग ज्योतिष के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस गुफा में पद्मा पानी बोधिसत्व नाम की पेंटिंग मिली थी?
अजंता गुफा संख्या फोर, अजंता गुफा संख्या टू, अजंता गुफा संख्या थ्री, अजंता गुफा संख्या वन में मिली थी। ठीक है, किसकी पेंटिंग मिली थी? पद्मा पानी बोधिसत्व बोधिसत्व की क्या मिली थी? पेंटिंग मिली थी। ओके, अगला क्वेश्चन है, बर्मन वंश के भास्कर वर्मन ने किस क्षेत्र में शासन किया था? उस क्षेत्र का नाम है आपका कामरूप क्षेत्र में। ठीक है, कामरूप क्षेत्र में इन्होंने क्या किया था? शासन किया था। ठीक है, बर्मन वंश के भास्कर वर्मन ने। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका दो सौ उनचासवां, निम्नलिखित में से कौन दर्शन शास्त्र के वैशेषिक संप्रदाय से जुड़े हुए हैं? कसाण, पतंजलि, गौतम, जैमिनी। तो इसका जो आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, कसाण। दो सौ उनचास का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। दो सौ पचासवां क्वेश्चन है, उदयगिरी और खंडगिरी की प्रसिद्ध गुफाएँ कहाँ पर स्थित हैं? तो कहाँ पर स्थित हैं? उड़ीसा के अंदर स्थित हैं। ठीक है, ये दो गुफाएँ हैं जो कि प्रसिद्ध हैं उड़ीसा के अंदर, उदयगिरी और खंडगिरी। ओके, अगला क्वेश्चन है, कथा कथा सरित सागर किसने लिखी थी? ये एक पुस्तक है, कथा सरित सागर किसने लिखी थी? सोमदेव ने। ठीक है, सोमदेव ने इसको लिखा था। ओके, जो कालिदास ने क्या लिखा था? मेघदूत को लिखा था, मेघदूत को। ओके, जयते जयदेव किस किसने लिखा था? गीत गोविंद ने लिखा था। ठीक है, गीत गोविंद ने क्या लिखा था? जयदेव किसने लिखा था? गीत गोविंद को। ओके, अगला क्वेश्चन है, कोलथू नाडु बल्लू बनाड़ तथा थेक्यू थेक्यूमकूर भारत के किस राज्य में प्राचीन अल्पकालिक साम्राज्य हुए थे? तो किस काल में हुए थे? किस राज्य के? केरल के में। केरल के छोटे छोटे प्रांत हुआ करते थे पहले, ये तीनों के तीनों। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका, विक्रम युग की शुरुआत कब हुई थी? विक्रम युग की शुरुआत कब हुई थी ईसा पूर्व में? तो सत्तावन बीसी के अंदर विक्रम युग की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है, तोलकापियर भाषा के प्रसिद्ध प्राचीन व्याकरणविद हैं, कौन है, किस भाषा में है? तो उस भाषा का नाम है तमिल भाषा। तमिल भाषा में क्या है? प्रसिद्ध है प्राचीन व्याकरणविद।
ठीक है, अगला क्वेश्चन है, प्राचीन भारतीय दर्शन के अनुसार पुरुषार्थ या जीवन के चार उद्देश्य शामिल नहीं है। मनुष्य जो जीवन के चार उद्देश्य शामिल हैं वो कौन-कौन से हैं और कौन-कौन से नहीं हैं, ये आंसर आप लोगों को बताना है। ओके, तो कौन-कौन सा नहीं है इसमें? यस नहीं है। तो चार कौन-कौन से होते हैं? आपका हो गया धर्म हो गया, ठीक है, और कौन सा है? काम हो गया, और कौन सा है? मोक्ष हो गया, मोक्ष, और कौन सा है? अर्थ हो गया। ये सारे के सारे क्या है? आपके चार उद्देश्य हैं जीवन के। ठीक है, यस नहीं है। ओके, आपको याद रखने चारे के चारे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट वंश के द्वारा किया गया था? कैलाश मंदिर, आदि कुंभेश्वर, वैद्येश्वर, चेन्ना केशव मंदिर। ठीक है, तो राष्ट्रकूटों के द्वारा किस मंदिर का निर्माण हुआ था? कैलाश मंदिरों का निर्माण हुआ था। ठीक है, कहां पर? महाराष्ट्र के अंदर। किस वंश ने किया था? राष्ट्रकूट वंश ने किया था। किस राजा ने किया था? किस शासक ने किया था? शासक का नाम लिख लीजिए आप, पूछ लेता है। राजा कृष्ण प्रथम ने, कृष्ण प्रथम ने कैलाश मंदिर का निर्माण किया था। किस वंश से संबंधित है ये? राष्ट्रकूट वंश से संबंधित है। यहां से क्वेश्चन पूछ ही लेता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हिंदू पौराणिक कथाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भगवान विष्णु के दस अवतारों में से नहीं है? अगर आपको भगवान के दस अवतार याद हैं तो इसका आंसर आप लोग बता सकते हैं। ओके, इसका आंसर आप लोग बता सकते हैं। तो नहीं पूछ रहा है तो कौन सा नहीं है? तो इसमें कौन सा नहीं है? गरुड़ नहीं है, ये भी है, कुर्मी है, बराह सुअर को बोलते हैं, बौना भी है, बौना, ठीक है, और भी बहुत सारे हैं। कितने होते हैं? दस अवतार होते हैं। ठीक है, गरुड़ नहीं है, यही पूछा, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। प्राचीन भारत में गांधार कला शैली को किस राजवंश ने विकसित किया था? राजवंश का नाम पूछा हुआ है, राजवंश का नाम। ओके, राजवंश का नाम।
कुषाण वंश, गुप्त वंश, मौर्य वंश, चोल वंश। तो उसका नाम हो जाएगा कुषाण वंश, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बारह मेहर द्वारा निम्न में से कौन सी पुस्तक लिखी थी? ठीक है, बारह मेहर द्वारा, उस पुस्तक का नाम है आपका बृहत संहिता। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस धर्म की उत्पत्ति भारत में नहीं थी? भारत में नहीं हुई। पारसी धर्म, बौद्ध धर्म, सिख धर्म, जैन धर्म। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पारसी धर्म। ठीक है, भारत में नहीं हुई थी तो कहाँ हुई थी? ईरान के अंदर हुई थी। ईरान, ये भी आपको ये बात याद रखनी है। ओके, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका संबंध संस्कृति महाभारत से है? संस्कृति महाभारत से है। ओके, गीत गोविंद, युद्ध कांड, शांति पर्व, कथा सरिता सागर। तो महाभारत से है, तो शांति पर्व का संबंध महाभारत से है। अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, निम्न में से कौन सी शैली भारत में मंदिर स्थापत्य शैली नहीं है? बेसर शैली, नागर शैली, द्रविड़ शैली, गोथिक शैली। तो कौन सी नहीं है? गोथिक शैली नहीं है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने महाबलीपुरम के भव्य रथ गुफाएँ मंदिरों का निर्माण कराया था? महाराणा प्रताप ने, नरसिंह देव ने, अशोक ने, अकबर ने। तो किसने कराया था गुफा मंदिरों का निर्माण? उसका नाम है नरसिंह देव। ठीक है, किस वंश से संबंधित है? पल्लव वंश से संबंधित है, पल्लव वंश। वंश भी पूछ सकता है। ओके, वंश का नाम है आपका पल्लव देव वंश। अगला क्वेश्चन देखेंगे इसमें, ऋग्वैदिक काल के अनुसार देवी आरण्य किसकी देवी थी? अरुणोदय की, वन की, वायु की, पृथ्वी की। किसकी थी? वन की थी। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, इसको भी आपको याद रखना है। गुजरात के उस आखिरी हिंदू राजवंश का नाम बताइए जिसका शासन 1244 से 1304 ईस्वी तक चला। गुज्जर राजवंश, जनपद राजवंश, बघेला राजवंश, नंद राजवंश। तो आखिरी हिंदू राजवंश का नाम है बघेला राजवंश। ठीक है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में। ओके, अगला है भारत का राष्ट्रीय प्रतीक कहाँ पर स्थित है जो कि मौर्य स्तंभ से लिया गया है? तो कहाँ पर है?
सारनाथ के अंदर। और सारनाथ कहाँ पर है? यूपी के अंदर। ठीक है, यूपी के अंदर वाराणसी वाराणसी शहर के पास में। ठीक है, जो सारनाथ है किस भगवान को समर्पित है? भगवान शिव को समर्पित है। भगवान शिव को समर्पित है, इसको भी आपको याद रखना है। किससे संबंधित है? अशोक से संबंधित है। ठीक है, सारनाथ, इसको भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पंचवटी वाल्मीकि रामायण का एक प्रमुख हिस्सा भारत के किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु में, उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र में, उत्तराखंड में। तो कौन सा हिस्सा, कौन सा राज्य संबंधित है? महाराष्ट्र का। ठीक है, और महाराष्ट्र के अंदर क्या है? पंचवटी वाल्मीकि रामायण का एक प्रमुख हिस्सा माना जाता है। ओके, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया था? चार सौ सड़सठ बीसी, तीन सौ तेईस बीसी, चार सौ चौवन बीसी, तीन सौ छब्बीस बीसी। कब किया था? तीन सौ छब्बीस बीसी। ठीक है, सिकंदर ने क्या किया था? भारत पर आक्रमण किया था। अगला क्वेश्चन है, किसने एक हजार छब्बीस में अकबर सागर, जो अरब सागर से सटे काठिया बाँध के दक्षिणी तट पर आक्रमण किया? ठीक है, किसने किया था? जिसमें उसने सोमनाथ शहर और इसके प्रसिद्ध हिंदू मंदिरों को लूटा था। तो वो कौन था? फिरोज शाह तुगलक, अहमद शाह तुगलक, मोहम्मद गौरी। कौन था वो? गजनी का महमूद। ठीक है, सोमनाथ और अन्य जो प्रसिद्ध मंदिर हैं हिंदू, हिंदुओं के, उनको सारे के सारे को क्या कर लिया? लूट लिया था। ओके, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस भारतीय शासक को वर्ष एक हजार एक ईस्वी में महमूद गजनी ने पहले आक्रमण में पराजित किया? तो आनंदपाल को, चंद्रपाल को, जयपाल को, सुखपाल को। इसका सही आंसर आप लोग कमेंट करके बताएँगे। इसका सही आंसर आप लोग कमेंट करके बताएँगे। किसको पराजित किया था? जयपाल को पराजित किया था। ठीक है, इसने पहले कहां पर आक्रमण किया? आपका पाकिस्तान में किया, अफगानिस्तान में किया, तभी क्या किया? जयपाल को पराजित कर दिया। निम्न में से किसे देवा नाम पिया के नाम से जाना जाता है? तो उस राजा का नाम है अशोक।
अशोक को किस नाम से जाना जाता है? देवा नाम पिया के नाम से भी जाना जाता है। कब आया था क्वेश्चन? ग्यारह सात दो हज़ार उन्नीस के अंदर। अगला क्वेश्चन है, एक या छब्बीस ईस्वी में किसने सोमनाथ मंदिर पर हमला किया था एवं इसे लूटा था? मोहम्मद गौरी, गजनी का महमूद, नादिर शाह, चंगेज खान। जो सोमनाथ मंदिर लूटा था वो किसने लूटा था? गजनी ने लूटा था। ठीक है, ओके। जो सोमनाथ मंदिर है किस भगवान को समर्पित है? भगवान शिव को भी समर्पित है, आपको याद रखना है। अगला है, राज तरंगिणी पुस्तक के लेखक कौन है? बाणभट्ट, कलहण, कालिदास, सोमदेव। तो कौन है? कलहण। बाणभट्ट की बात करें तो कौन सी पुस्तक है? कादम्बरी। ओके, कादम्बरी, कादम्बरी। अभी कालिदास की अभी बताई थी मेघदूत, ठीक है, मेघदूत। सोमदेव की भी बता चुका हूं अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन आया था, सोमदेव ने कौन सी पुस्तक लिखी थी, और कालिदास ने तीन और पुस्तक लिखी थी, इससे पहले जो क्वेश्चन कराया है उसमें भी बताया गया, ठीक है। अगला है, तनक किस धर्म संप्रदाय का पवित्र ग्रंथ है? यहूदी, ताओ धर्म, जैन धर्म, कन्फ्यूशियसवाद। तो तनक है किस वंश का संप्रदाय ग्रंथ है? सऊदी बाइबल का, यहूदी, यहूदी बाइबल का, बाइबल का। इसको भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत के पूर्वोत्तर भाग में स्थित पूर्व रियासती राज्य त्रिपुरा पर किस वंश का शासक था? किस वंश का शासन था? है हाय, माणिक्य, नागवंशी, अहोम। तो किस, किसका था? माणिक्य वंश का शासन था। किस पर? राजपुरा, जो आपका त्रिपुरा पर। ओके, अगला क्वेश्चन है, अश्वघोष द्वारा गौतम बुद्ध के जीवन और निर्वाण पर संस्कृत महाकाव्य शैली में एक महाकाव्य कविता है। इसका सही आंसर आप लोग बताएंगे। इसका सही आंसर आप लोग बताएंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बुद्ध चरित। बुद्ध चरित, बुद्ध चरित अश्वघोष द्वारा क्या होता है? गौतम बुद्ध के जीवन और निर्माण पर संस्कृत महाकाव्य शैली में एक महाकाव्य कविता थी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संत कबीर ने अपना आध्यात्मिक ज्ञान किस गुरु से प्राप्त किया था? मुक-, मुक्तानंद।
चितानंद स्वामी, सर्वानंद, रामानंद। तो किससे किया था? रामानंद से किया था। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने इंद्रप्रस्थ माता या चतुर डांडी संप्रदाय नामक संगीत विद्या की नई प्रणाली की शुरुआत की थी? तो किसने की थी? अमीर खुसरो ने की थी। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अमीर खुसरो, जो अमीर खुसरो को ही तोता हिंद के नाम से भी जाना जाता है, इसको भी आपको याद रखना है। तोता ए हिंद, तोता ए हिंद के नाम से किसको जाना जाता है? अमीर खुसरो को जाना जाता है, अमीर खुसरो को जाना जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद गौरी का पहला आक्रमण कब हुआ था? जब उसने मुल्तान पर हमला किया था। तो कब हुआ था? 1175 एडी के अंदर। ओके, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गुरु को मोची संत के रूप में जाना जाता था, किस गुरु को? ठीक है, तो रविदास गुरु को ही मोची, जो मोची संत के रूप में जाना जाना जाता था। ओके, अगला क्वेश्चन देखेंगे आप लोग, कनिष्क किस वंश का शासक था? तो कुषाण वंश का शासक था और इसकी राजधानी क्या है? पेशावर। पेशावर सबसे पहले स्टार्टिंग में भी इसको बताया था मैंने। ओके, अगला क्वेश्चन देखेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन, मंगोल शासक चंद चंगेज खान की मृत्यु कब हुई थी? कब हुई थी? इसका सही आंसर आप लोग बताएंगे। ओके, चलो यहीं तक रखते हैं हम लोग, क्योंकि यहाँ से क्या स्टार्ट हो जाता है, आपका मध्यकालीन इतिहास स्टार्ट हो जाता है। मध्यकालीन इतिहास स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, हमने तीन से चार वीडियो के अंदर प्राचीन इतिहास को कंप्लीट कर लिया है। जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन आए हुए हैं जो आपके प्राचीन इतिहास के अंदर प्रीवियस क्वेश्चन सारे के सारे के हमने कंप्लीट कर लिया है। क्वेश्चन एक से लेकर 280 तक जितने भी क्वेश्चन हैं ये किससे संबंधित हैं? प्राचीन भारत से, प्राचीन इतिहास से संबंधित हैं इतिहास। ओके, अगली क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं मध्यकालीन इतिहास। दो सौ बयासी क्वेश्चन से स्टार्ट होते हैं मध्यकालीन इतिहास। ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.